बाइज अच्छा लग रहा है आप लोगों से रोगरो होते हुए और आये लिक्त स्वाल साथ जुनना चाहते हैं अप्सांति इस बहुत अच्छा है शेश जी बताइए आप कैसे हैं अच्छा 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 आवाज भी तो नहीं आ रहे हैं लेकिन ज़र आप सुखेंगे आहाँ आहाँ कि चन्दा ज़र दी है जी-जी-जी क्याता है कि आपने अच्केट बजन दे चगरा गिया है वो बजन दी बहुत अच्छा ताच्छ आपके सुनाया कि जी-जी-जी जी-जी-जी जी-जी गरत एक जीजी वेकिन को आफ अफकार हो जिसको आप जी लेकिन आजकल वह नहीं, आजकल के मेमन आते हैं, तो भूलते हैं आफका आफकार हो गाई, पिसकी कोजसा हुआ के वह कम हो गई है कि नुप भास भी नाइब गाहंकूट को तुज कि पर भी हो तुटतत जिएbat को बाकडाय को ठीड होता तुझ आप मेर रां फुटतत अबादित को आप मेरी भास को हुआ है मतलु के लिद तुछ दुटत भास को आप म implication में कohl मेरी धर को दुटत आप है उनिए rat जी जी आप सभूराएंन लूटस और दीज चलू हो गया और तो सुझी बहुत बाद दन्यवाल शुक्रियां हमारे साथ प्रचू बड़ ऌत के लिए आप कि सोमच बहुत बहुत शुक्या आप सुनाए है रिडिमाद बन 90.4 एफम नई किरन इसका रिक्रब को आप सुनाए है और बहुत ही अच्छा लगता है जब हम लोग किसी भावनों से दूर जाते हैं और बात करते हैं तो अच्छा लगता है और हमारे भी चार्ज खास मेमान गोवा से पड़ा रहे हुए है दिपक भाई और अंजली बैन आई हुए है यहाँ पर विशेश मांट आभू अपना चेकिंग कराने के लिए हैं हलो जी नमस्कार ओं ओं शांती ओं शांती ओं शांती कुले अफ़म करें है उपतन मतलें दीपा चार चार ही करें धूं करें दो करेंक is जी!!! जी सुनाई है अलो है यह अलो है अलो है अलो है अलो है अलो है बहुत बहुत अन्यवाद शुक्रिया आपका एंगे समच हमारे साथ जोग कर आपने बहुत करने के लिए तो आईए मैं दीपक जी से जोड़ना चाहूंगा वो गौवा से विलाम करते हैं तो अच्छा लगता है गौवा नाम सुनके ही एक टूरिजम की याद आती है दीपक जी स्वागत है आपका अच्छा है बीच है और चांती का महौल है और हम वहां भी पचास साल की उपर से रहते हैं अच्छा एक मिनीटें से बबाद कर लेते हैं अलो जी नमस्कार जी कौन बोलना है पंगर जी स्वागत है बढ़ाईए सब्सक्राइब करते हैं कि चल्से जैनलिस का खास्मा हो जड़े है जी जी बात है सब्सक्राइब करता हूं कि इतने भी लोग ने हैं तुमने वहां वहां आपको पूरा पूरी तरीके चेस्ट के बचादा कर दी सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं और बच्चों को पढ़ाते हैं ट्रेनिंग देते हैं और अलग अलग सर्विसेज करते हैं और साथी साथ ब्रमकुमारी से जुड़े हुए है और ब्रमकुमारी इसका जो फिलासफी है उसे भी फॉलो करते हैं मेडिटेशन करते हैं और एक बहुत अच्छी बात क्या है कि अभी यह दोनों जो है यहाँ पर ट्रीटमेंट लेने के लिए हाई थे हार्ट के लिए तो उन्हें काफी अच्छा लाब मिला है और उसके बारे हम भी हम लोग अंजली जी से सुनेंगे लेकिन अभी दियोंप बीच, कोलवा बीच, बैन अलिम तो वहाँ पर बीच पर आते हैं लोग अपने शाम की संसेट डेखने आ ले थे कभी सुबह संराइस के लिए आते हैं और काफी वहाँ पर जो मंदिर और चर्चिस हैं वहाँ पर लोग स्पेशली दर्शन करने जाते हैं जैसे मंगेशी जब शांती से तश्यन कर सकते हैं और चर्चिस में भी आते हैं लोग को कि संट फ्रांसेस जेवियर का बॉड़ी वहाँ पर है तो आते हैं वहाँ देखने के लिए और काफी इवनिंग क्रूज भी रहती है जो नदी किनारे पर क्यों क्रूज रहेगी तो संसेट क्रूज मिलता है जहां पर लोग को संसेट का इंजूएमेंट मिलता है घुवन उसिक का मिलता है चाथ अर गुवन टैप का फूड पाता है। जो सात्विक फूड भी जो चाहिए वो भी काफी मंदिरों में और काफी रेस्टोरन में मिलता है, जो एक अलग किसम का टेस्ट रहता है, जो पेट के उपर भारी नहीं पड़ता है, काफी लाइट रहता है, और गुवा में सबसे बड़ी इंपोर्टन चीज है कि एक दम शा लिए वजय से काफी टूरिस्ट कम हो गए हैं फॉरें के बहुत टूरिस्ट आते से, अब सब फ्लाइट्स काफी बंध हो गए वहां से, और इंडियन टूरिस्ट भी अभी ट्रैवल करने के लिए काफी दिकत हो रही है, उन लोग भी सोच रहे हैं कि घर में रहेंगे, तो अपना वाइरस जिसे बोलते हैं कि टेंपरेचर वड रहा है, तो बाबा की देन है ये कि हम लोग समझ रहे हैं कि फ्यूचर में क्या हो रहा है, तो गोवा में सब का विशे स्वागत है, जो जिसको भी एंजोय करना है, थोड़ा अपनी मन शांत करने है, दिपक जी बहुत अच्छी बात आपने बताया, और मुझे भी अच्छा लगा कि आप पचास सालों से रह रहे हैं और हंदी फूट है वहाँ पर और नारियल के बहुत सारी चीजे बनती हैं, ऐसा सुना है आपने तो बहुत अच्छी बात आपने बताया, आई आगे बढ़ते हैं और अजली के लिए खास है, तो इसमें डाइट एंड मेडिटेशन का एक विशेश डोल होता है, इसको अपनाते हैं, तो हमारे जीवन बहुत ही संदर हो जाता है और काफी बुमारियों से हम लोग रहात पाते हैं और अच्छा healthy, healthy and happy रहते हैं, तो अंजली जी बहुत-बहुत है आप मुश्कार, मैं कैसे आप, मैं ठीक हूँ, हम लोग, एक्च्छी हमेरे इनुवल को, दो हजार उन्वीस के शुरू में ही 1st January को heart का problem हुआ था, तो उनको तुरंत ही कि अच्छी हस्पताल लेकर जो स्टैंड बिठाना है वो सब इठा दिया था लेकिन फिर भी हमें पता था कि अबू में जो का प्रोग्राम है वो चलता है पता था तो हमने तभी स्टाई कर लिया था कि हम उनको लेके के लिए अबू आ जाएंगे तो जैसे भी हमने डॉक् केम क्यू से साब से हम लोग अठरा अपरिल को आबू आ गए थे तो उस ताइम तो इतना पता नहीं था कि हम क्या करने जा रहे हैं या क्या सीखने जा रहे हैं लेकिन जब पहला दीन हुआ जब डॉक्टर सहाब दे जो अपना लेक्चर दिया और उने काफी कुछ आत्मा बात्म ज quindi हम कई तो हमको एक कि हम कहीं सही पाथ पे जा रहे हैं जो हम कभी सोचते भी नहीं हम कार्मल लाइफ जी रहे थे और डोक्ट्रोंकी दव्हा से यह ऐसा ही सब ढेंग होते हैं ऐसे सब सोचते थे लेकिन यहां कि पता चला कि हम डोक्टर से नहीं ढॉक्टर ऑगा और meditation करते रहें तो हम काफी हमारे जो वीचार है वो बदल जाते हैं और उससे हम काफी शान्त मेशस कर रहे हैं जी, जी, जी जी नमस्कार पर अपर एब कंची गुड मॉर्न जी गुड मॉर्न जी गुड मॉर्निक काइसे हैं आप अच्छे है और हमारे अंजिली को और और नमस्कार जी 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 आजी बोलिये बोलिये सुन रहे हैं लोग थोड़ा सा आवाज आपको सुनाई नहीं देगा लेकिन आप बोलते जाएं अच्छा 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 सुनाता हूँ आच्छा स्वारा अच्छा सपनों में एक मुला का सभी तुम सवस्य रहना हूं चाहिए बहुत बहुत अनिया शुक्रिया बहुत अच्छा आजव कविता आपने सुनाए थैंक्यू आप सुनाए है रिमाजबन 90.4 FM चलिए थे गुज्रालत जोटा ना अनावरा से शैशुरी जी जो बात कर रहे थे और अनजली जी के लिए कविता सुनाए जी अनजली बहुत रहे हैं तो कैसा आपको मना क्या चेंजिस आया यहां जो हैट कैम्पेन या पैटेंड के उसके ब रूटीन रहता था लेकिन अपका रूटीन ऐसे बदल गया है कि वही साड़े तीन मजे उठ जाओ मेडिटेशन करो प्रभू से बाते करो और उनसे उनकी जो विचार है उनकी जो महावाक के है वो सुनने हम जो जाते है रोज मुर्दी सेंटल में पी जाते है तो काफी प् है आथ महाशे बदल भूड़ आपना ए भाद हुए जाते हैं तो काफ बतल की खाना पनाएगे तो काफी कुछ आपके जो हीर्ट के उस्चूज बदील बेरल कान्ट्रोल मैं हो जाता है iveness, वह रहता है यह जना धा थैरो लिग तो इसजैया हमें हां हे जनाख बेर्वारिक में उसमें मुझे मुझे खुद को उसका काफी अनुबर हुआ कि जो हम नीचे नहीं बैठ सकते थे वह काफी आराम से हम जमीन पर बैठ सकते घंटा दो घंटा और हमारी खुद की लेवल जो काफी कम थी वह बढ़के 30 से हमारी बढ़के 49 पहुच गई तो वह एक अचेंद्रे सुख जो बाबा के साथ रहते हमको हां और खाना फॉलो करते हुए हमको बहुत ही फरक पड़ा है अंजली जी बहुत ही अच्छी बात आपने बता है कि इस तरह से आपको हेल्थ में benefit हुआ meditation और राजयोग और डाइट से यह आपने बता है अच्छा लगा हमें सुनके और थैंकि सो मच हमारे साथ इस एपिसोड में जुड़ने के लिए दिपक जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया गवा के बारे में आपने बता है अच्छा लगा हमें सुनके और हैंकि सुमच हमारे साथ इस एपिसोड में जुड़ने के लिए आई आगे बढ़ते हुए मैं आप सभी को लिए चलता है बहुत ही प्यारा सा गीत की तरह उसके बाद फिर बाते करते हैं आप सुना है रिदमाद नाइंटी कॉइंट पॉइंट हैं सुनते रहो मस्कूर रह करते हैं ये फरिष्टे जूँ